mohammedrafi साहब के ऊपर इंडिया के कुछ लोगों ने 1980 में आरोप लगाया था कि वो एंटी इंडियन है। वहीं श्रीलंका के कुछ लोगों ने उन पर आरोप लगाया था कि वो एंटी श्रीलंकन है। क्या सच में mohammedrafi साहब एंटी इंडियन या एंटी श्रीलंकन थे? इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो एक्चुअली बात है 4 फरवरी 1980 की। 4 फरवरी हर साल श्रीलंका का इंडिपेंडेंस डे के तौर पे मनाया जाता है। एंड 1980s में किशोर कुमार और mohammedrafi इंडिया के लीडिंग प्लेबैक सिंगर्स थे। लेकिन श्रीलंका में mohammedrafi साहब की जो प्रसिद्धि थी, उनकी जो चर्चा थी, वो किसी और लेवल पे ही थी। श्रीलंका में mohammedrafi साहब को ज़्यादा बड़ा सिंगर माना जाता था और श्रीलंका में mohammedrafi साहब के गाने बहुत ही ज़्यादा धूम मचा चुके थे। इसी को देखते हुए श्रीलंका के प्रेसिडेंट ने mohammedrafi साहब को इनवाइट किया कि वो 4 फरवरी 1980 को श्रीलंका में आए और एक इवेंट में भाग लें, जहां पे वो कुछ अपने गाने गाएं और लोगों का मनोरंजन करें, क्योंकि 4 फरवरी को हर साल श्रीलंका का इंडिपेंडेंस डे के तौर पे मनाया जाता है। तमिलनाडु में रहने वाले कुछ तमिलियंस ने इस चीज़ को लेकर के mohammedrafi साहब को रिक्वेस्ट किया कि वो श्रीलंका में ना जाएं, क्योंकि 1980 से लेकर के तमिल्स और सिन्हला के बीच में श्रीलंका में प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो गई थी। सिन्हला और तमिल स्पीकिंग लोग जो थे श्रीलंका में, उनके बीच में प्रॉब्लम्स इस कदर बढ़ गई थी कि दोनों अलग-अलग कैंप्स में रहना शुरू कर दिए थे। एक दूसरे के साथ उतना उन लोगों की बातचीत नहीं थी और टेंशन्स थ्रू द रूफ थे। एंड कुछ तमिलियंस जो तमिलनाडु में रहते थे, उन्होंने mohammedrafi साहब को रिक्वेस्ट की थी कि जिस हिसाब से तमिलियंस की डिग्निटी को वहाँ पे क्वेश्चन किया जा रहा है, जिस हिसाब से तमिलियंस को उनकी डिग्निटी नहीं दी जा रही है श्रीलंका में, उसको देखते हुए mohammedrafi साहब श्रीलंका ना जाएं। लेकिन क्योंकि श्रीलंका के प्रेसिडेंट ने mohammedrafi साहब को पर्सनली इनविटेशन भेजा था, तो mohammedrafi साहब मना नहीं कर पाए और वो पहुंच गए श्रीलंका 4 फरवरी को सुबह 7 बजे 1980s में, वहाँ पे लोगों का मनोरंजन करने के लिए। mohammedrafi साहब की एक खास बात और थी, जब भी वो किसी दूसरे देश में टूर करने जाते थे, जब भी वो किसी ऐसे देश में गाना गाने जाते थे जो उनकी नेटिव लैंग्वेज नहीं थी, फॉर एग्जांपल अगर वो सिंगापुर जाते थे या अगर वो वियतनाम जाते थे, अगर वो किसी फॉरेन कंट्री में जाते थे, इंग्लैंड जाते थे, तो वो हमेशा वहाँ की नेटिव लैंग्वेज की कंट्री के कुछ एक से दो गाने का अभ्यास करते थे और उन एक दो गानों को गाने के बाद ही अपने हिंदी गाने गाते थे। ये mohammedrafi साहब की बहुत पुरानी आदत थी और इसी प्रथा का फॉलन करते हुए वो जब श्रीलंका गए तो उन्होंने सुबह ही कुछ सिन्हला गानों की प्रैक्टिस कर ली और उसके साथ ही साथ उन्होंने ये मान के रखा कि जब दोपहर को 2 बजे कार्यक्रम शुरू होगा तो वो 2 से 3 सिन्हला गाना गाने के बाद ही हिंदी गाने गाना शुरू करेंगे। वो कार्यक्रम में पहुंचे, कार्यक्रम में कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ और उसके बाद mohammedrafi साहब को गाना गाने का निमंत्रण दिया गया। जब mohammedrafi साहब ने सिन्हला गाना गाना शुरू किया तो उससे क्राउड बहुत ज़्यादा नाराज़ हुई। क्राउड ने बू किया, क्राउड ने mohammedrafi के ऊपर कुछ गंदे कपड़े भी फेंकने की कोशिश की। एंड इस सब को देख करके वहाँ पे जो थे श्रीलंका के प्रेसिडेंट, वो भी हैरान हो गए, mohammedrafi साहब भी हैरान हो गए और पूरी क्राउड हैरान हो गई। इससे पहले कि सिक्योरिटी कुछ समझती, mohammedrafi साहब क्योंकि जितने बड़े लेजेंड थे उतने ही ज़्यादा स्मार्ट थे, उन्होंने इस चीज़ को टटोल लिया कि क्राउड इस बात से नाराज़ है कि mohammedrafi साहब सिन्हला में गाने गा रहे हैं और क्राउड चाहती थी कि mohammedrafi साहब हिंदी में गाना गाए।
इस बात को मोहम्मद रफ़ी साहब स्टेज पे खड़े होकर के ही समझ गए। जैसे ही मोहम्मद रफ़ी साहब ने अपने हिंदी गीत गुनगुनाने शुरू किए, वैसे ही मानो क्राउड ने पूरे स्टेडियम को ही अपने सर पे उठा लिया। वो क्राउड सिन्हला क्राउड था, उस क्राउड में हिंदी लोगों को बिल्कुल भी नहीं आती थी। शायद ही कुछ 10, 20, 500 लोग रहे होंगे जिनको हिंदी आती हो, लेकिन प्रेमदासा स्टेडियम में जब ये कार्यक्रम हुआ तो जो चालीस हज़ार लोग उस स्टेडियम में थे, उसमें से बहुत चुनिंदा लोग ही रहे होंगे जिनको हिंदी आती रही होगी। सिन्हला मेजॉरिटी क्राउड ने रिक्वेस्ट किया अपने अपने उत्काल से कि मोहम्मद रफ़ी साहब दूसरे सिन्हला में नहीं बल्कि हिंदी में गाना गाएं, और मोहम्मद रफ़ी साहब दो घंटे तक अपने हिंदी नगमों को पेश करते रहे एक ऐसे क्राउड के सामने जिसको हिंदी का एक शब्द भी नहीं आता था। इसको देख करके कि जिस हिसाब से ये पॉपुलैरिटी हो रही थी, तुरंत ही दो स्पीकर्स भी लगवाए गए स्टेडियम के बाहर, ताकि मोहम्मद रफ़ी साहब जो गाने गा रहे हैं वो स्टेडियम के बाहर जो लोग ठेला चला रहे हैं, जो लोग मैदान में आसपास जा रहे हैं अपनी कार से, अपनी गाड़ी से, अपने घोड़े से, वो लोग भी रफ़ी साहब की आवाज़ सुन पाए। और मान के चलिए आप कि चार फरवरी नाइनटीन एटीज़ को जो चालीस हज़ार लोग स्टेडियम के अंदर थे, साथ ही साथ तीस हज़ार लोगों ने स्टेडियम को बाहर से घेर लिया था, और जो कार्यक्रम दो घंटे चलना था वो कार्यक्रम साढ़े तीन घंटे चला और एक बहुत बड़ा ट्रैफिक जाम लग गया था कोलंबो में चार फरवरी नाइनटीन एटीज़ को। ये था मोहम्मद रफ़ी का जलवा, जहाँ पे उन्होंने एक सिन्हला स्पीकिंग क्राउड के सामने हिंदी में गाने गाए और उस क्राउड का मनोरंजन किया। बट कुछ लोगों ने, तमिलनाडु के कुछ लोगों ने कहा था कि मोहम्मद रफ़ी साहब ने गलती की और वो एंटी इंडियन है और वो तमिल के राइट्स को नहीं समझ रहे हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। मोहम्मद रफ़ी साहब आर्ट को हमेशा पॉलिटिक्स से दूर रखना चाहते थे और मोहम्मद रफ़ी साहब ने वैसा ही किया। जब उनको फॉरेन के एक हेड ऑफ द स्टेट ने रिक्वेस्ट किया इंडिपेंडेंस डे पे गाना गाने के लिए, तो उन्होंने उस न्योते को एक्सेप्ट कर लिया था।